जय हिंद दोस्तों, लगभग 19 साल बाद टाटा ग्रुप की कंपनी Tata Technologies का ipo आने जा रहा है, जिसके लिए कंपनी ने सेबी के पास 9 मार्च को डीआरएचपी भी सबमिट कर दिया है। लगभग 33 साल पुरानी ये कंपनी टाटा मोटर की सब्सिडरी कंपनी है। Company technology product engineering and digital services दोनों ही फील्ड में काम करती है, जिसमें automotive, industrial, heavy machinery and aerospace शामिल है। एट प्रेजेंट में कंपनी के लिस्टेड कॉम्पिटिटर में इन्फोसिस, केपीआईटी टेक्नोलॉजी, परसिस्टेंट सिस्टम आते हैं। कंपनी इस ipo में ओएफएस के थ्रू 9.6 करोड़ शेयर मींस 23.6% का हिस्सा सेल करेगी। कंपनी में 74.70% का स्टेक टाटा मोटर का है, जहां टाटा मोटर इस ipo में लगभग 20% हिस्सा सेल करेगा। बाकी holding Alphatec and Tata capital के थ्रू सेल किया जाएगा। अब जब इस कंपनी में टाटा मोटर की इतनी बड़ी होल्डिंग है तो एक्सपेक्टेड है कि इस ipo में शेयर होल्डर कोटा जरूर आ सकता है। तो अभी से टाटा मोटर का एक शेयर अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर लो। अगर शेयर होल्डर कोटा आता है तो इसका पूरा बेनिफिट आपको मिलेगा। एट प्रेजेंट में कंपनी के फाइनेंशियल बहुत तगड़े हैं और कंटिन्यू ग्रोथ में भी है, जिसे आप इस वीडियो को पॉज करके भी देख सकते हैं। कुछ टाइम पहले ही कंपनी ने अपने स्टॉक को स्प्लिट एंड बोनस किया था और लगभग डेढ़ साल पहले कंपनी की अनलिस्टेड मार्केट में वैल्यू अराउंड 2000 के आसपास थी, जो कि साढ़े सात हजार रुपए तक भी गई थी। टाटा ग्रुप को लेकर लोगों में जो ट्रस्ट है वो इस ग्रुप के सभी स्टॉक्स की वैल्यू एंड परफॉर्मेंस में भी दिखता है और टाटा ग्रुप भी अपने बिजनेस में रिटेल कस्टमर को ही प्रेफरेंस देता आया है। तो एक्सपेक्टेड है कि ये ipo की प्राइसिंग भी रिटेल कस्टमर को ध्यान में रखकर लाई जाएगी। कंपनी बहुत अच्छी है, फाइनेंशियल बहुत तगड़े हैं, इसमें कोई डाउट नहीं कि आने वाले टाइम में ये मल्टीबैगर हो जाए। जैसे ही ipo की पूरी Details आ जाती है आपको इसकी एक डिटेल्ड वीडियो इस चैनल पर मिल जाएगी, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि आपसे ये इन्फॉर्मेशन मिस ना हो जाए। फिलहाल वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।